नमस्कार क्या प्रेग्नेंसी के दौरान आलू बुखारा खाना सुरच्चत है गर्वा वस्ता के दौरान महिलां को अपने साथ साथ गर्म पलने वाले बच्चे की सेथ का भी ख्याल लटना होता है इसलिए उन्हें कुछ खास पदार्तों के शेवन से परज़ करने की सलहा द अम्रद होता है इसलिए इसका सेवन गर्वावस्ता में किया जा सकता है इसमें मौजित कैल्चिम आपके भून के लिए जरूरी पोशक तक्त्त्त्त है लेकि इसका सेवन संतुलित मात्रा में ही करें एक अध्यन के मताविक गर्वावस्ता में सूखे आलू उखारे के अर् प्रेग्नेंसी के लिए जरूरी होते हैं आलू खारे को लोग कैलोरी फुड माना जाता है इसलिए गरववस्ता में इसका सेवन अन्य पोश्क तत्तों के साथ ही करना चाहिए अगर आप महज आलू खारे का ही सेवन करेंगी तो प्रेग्नेंसी के समय आपके शरीर को आपके अहार में सामय करना स्वास्त वर्दक माना गया है प्रेग्नेंसी में आलू खारे क्काणे की कईवाव हो सकते हैं बशर्ति ये संतुलत मात्रा में खाया जाए आ ये स्वास्त नम्मर एक यह बलड़ ग्लूकुज की इसतर को बना रगता है गरवस्ता में होने वाले सारे रगी बतलाव की बज़े से रग्त सरकरा का इस्तर बढ़ जाता है जिस बज़े से महिलाओं को गर्वावदी मदमे हो जाता है इस दोरान कम ग्लाइसेमिक इंडेक्स और जी आई वाले खादपदादों का सेवन करना चाहिए जिसमें प्लम भी सामल है इसलिए आलु उखारा आपके सेवन में ग्लूकूज के स्तर को निंदर करने में मदद कर सकता है फायदा नमबर दो पाचन में साइक आलु उखारे में मौझूद फाइवर आपके पाचन क्रिया को भी ठीक करता है इसका सेवन आपके पाचन में साइक सावित हो सकता है फाइदा नम्मर्ट 3 कबज में रहात गर्वत्ती में होनेवाले हार्मोनल परवतन के काण कबज की समश्या हो सकती है साथ ही आईरन सप्लिमेंट वी कबज का काल बन सकते हैं इस दोरान आप कब्ज से रहात पाने के लिए आलु उखारा या सुखे आलु उखारे का शेमन कर सकती हैं सुखे आलु उखारे का राज जिसमें ज्यादा लाबकारी माना जाता है फाइदा नमबर चार समय से पूर प्रिशव से बचा गरबती के आहार में बिटामिन से की कमी की बज़े से समय से पूर फरसव होने का खतरा बढ़ जाता है ऐसे में बिटामिन से आपके पूर प्रसव के चोकिम को कम करने में मदद करते हैं इसलिए आप अपने खाद पदार्तों में आलु उखारा शामल कर सकती हैं फादा नमबर 5 गर्वबतियों को खड़ी स्वास्ते बनाए रखने के लिए केल्सियम की जरूरत होती है, तामें सेहत मन्द है, इसलिए केल्सियम से भरपूर आलुखारे और शुके आलुखारे को आहर में सामिल किया जा सकता है, फादा नमबर 6 और्जा बढ़ाने में साहि गर्वतियों को आरेन की कमी से खून की कमी यानि एनिमिया से जूजना पड़ सकता है, ऐसे मालुखारा आपके सरी में आरेन की कमी को तूर कर आपको एनिमिया से बचा सकती है, धन्यवाद, आपको यह जानकारी पसंदा आई है तो लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ सिर करना नवनिया